नमस्कार दिनमर की वड़ी ख़बरों में आपका स्वागत है मैं हूँ प्रिया और आए नज़र डालते हैं आप तक की कुछ मुखे ख़बरों पर सबसे पहली ख़बर उत्रदिश के बदायों जिले में दिल दहलार देने वाले दो बच्चों की हत्या से पूरे इलाके में हड़कम मच गया है इस घटना को लेकर समाजवादी पार्णी ने भी जिवी पर जोड़दार हमला बोला है समपा ने सोशल मीडिया ब्लैटपॉर्म एक्स पर कहा कि बीजेपी यूपी में दंगा पसाद सम्रदाईक तनाव खड़ा करके चुनाव जीतना चाहती है बीजेपी जीलों में सम्रदाईक तनाव पैदा करवा रही है बदायों की घटना इसी का प्रपारी नाम है समपा ने आगे कहा कि भाजपा जब जनता की असल मुद्दों से हार चुकी है भाजपा के पास धार्मिक वाद धार्मिक लड़ाई ही आकरी हत्यार बची है भाजपा के शारे पर ही कई गुंडे बदमाश खुले घूम रहे हैं समाज में लड़ाई जबड़ा बढ़ रहा है समाजपा यूपी में दमना परसाथ समरदाईक तनाव खड़ा करके चुनाव जीतना चाहती है और इसी कारण से यसी घटनाओं को खुद अंजाम भी दिलवा रही है और जिलो में समरदाईक तनाव पैदा करवा रही है जिसका परिणाम बदायो की आज़ी घटना है समाजवादिक पार्टी ने ट्वीट पर भी जेपी में भी परिटवार किया है भरचपा प्रवक्तर राकेश्टिक पार्टी ने कहा कि जांच में अबदायो की खटना पर सफ़ा घटियाराजनीती कर लेइ है अगर सफ़ा की संता होती तो अपराधियों को संडक्षंड होता उन्होंने कहा कि योगी सरकार में अपराधियों की खिलाव कठोरता से करवाई हो रही है बदायो कार्ड में भी अपरादी के साथ पूरी कठोरता बरती गई है बदायो जीला में एक सक्ष ने तीन बच्चों पर धादार हतियार से हमला कर दिया इन में से दो बच्चों की मौत हो गई है जबके तीस रावाच चंक भी रूप से खायल हो गया है जिसका स्वितार में एलाच चर रहा है पॉलिस ने इस दिल दहला दे रहे वन दिवालदात को अंजाम देने वाले आरों की साथित को एंकाउंटर में धेर कर दिया है जांच में अभियाए बात सामने आ रही है कि साथित जब बच्चों को मानने के लिए घर में घुसा था तो उसने पीड़ित पाइजिनों से कुछ रुपए उधार मागे थे अंगली खबर भारती जंट पाजी ने लोग सबचनाव को उतरवर्देश में अभी तक 51 प्रत्याशों की घोशना करी है सुवार्को दिल्ली में भाजपा की कोर कमेंटी की बैटक में यूपी के 25 सीटों पर उमिद्वारों के चैन का मन्थन गया गया है भाजपा ज्यक्ष, जचेपी नर्ट, जग्राय मंत्रयों में शार, मुखी मंत्रयोगी अधितिनाद भी की मौजूद्की में हुई बैटक के साथ ही सहयोगी की दोई जाने वाली सीटों पर भी जड़ जा हुई है संग मित्र लगता दूसरी बार टिकेट हासल करने की कोशिश में है पीली भीट से पिछला चुनाव भाजपा से वरुन कांधी जीती थे लेकिन कुछ दिनों बाद से उनके तेवर बदल गए है अब कई बार अपनी ही सरकार के कट घरे में खड़े करते हैं और उनसे सवाल करते नजर आते हैं अभी तक है सीट पर भाजपा के पत्ते नहीं कोले हैं सपा और बसपा भी अभी चुपी साथ में होले हैं हाला कि टिकेट के लिए बढ़ते इंतजार के बीच बर उनके बोल बतले हैं इजिंसी द्वारा उन्हें किये जा रहे हैं कई समन को जुनादी देने वारे याचिका पर प्रवितर निदेशारिश है जवाब माला है कोड ने सुनवाई की तारेख 22 अप्राल 2024 की तैकी है मंगलवार की याचिका में केजिवाल ने तर्क रखा है कि सभी समन ग्यार कानूनी है और निचली अदालत की ओर से उनके खलाफ नोटिस जारी किया जाने के बावजूर एनी वसी वियाए बार बार समन चारी कर रही है यह मात राज्यतिक रूप से किया जा रहा है इजी ने निचली अदालत में कहा था कि केजिवाल को 8 बार समन जारी किया गया है लेकिन इसका हमुपालन नहीं करते हुए भी एक बार भी पेश नहीं हुए है इसको लेकर उनके खिलाफ कानूनी कारवाई की जाए उस मामले में केजिवाल अदालत में पेश वोकर जमानत ले चुके हैं केजिवाल के खिलाफ नौवा समन हाल ही में जारी किया गया है मजिस्ट्रेट की अदालत में एजी की दो शिकायतों पर समन जारी किया गया प्रशुपती कुमार पारस ने प्रधान मंत्री नर्य होदी के निद्यतुवाली कें सरकार से अपना नाता तोड़ लिया है, उन्हें वंगरबार को केंदे मंत्री मंदल से स्तीफा दे दिया था, वहीं अब उनके स्तीफे को राष्ट्पती दौमती मुन्हूर निततकार प् का मौजूदा पोच्फोलियों के अलावा खादे परसंकरन उद्योग मंत्राले का प्रभार सौंपा जाएगा, पारस ने मंगरबार को के इंद्य मंत्री पत्से स्तीफा दे दिया था, उन्होंने भादी जंदपाटी पर बिहार में लोग सो बचनाओं के लिए सीट पाष्टे लोग जंद्शक्ती पार्टी को शामिल नहीं करने के साथ ना इंसाफी का आरोप लगाया था, पता है जा रहा है कि एक अपते पहले तक पीम नरें मोदी के नित्युत की प्रसंसा कर रहे लोजपास सांसत, पशुपती कुमार पारस ने एंडीय के सीट बटवा चुनाव लड़ना चाहते थे और यह मौका अंततह दिर्कत राम विला स्पास्वान के बेटे चिराख हो दिया गया है, एंडीय की घचंदलों के सोंवार को बैज़क होई थी और उसके बाद दिल्ली में ही बिहार भाष्वप्रवार इविनों तावडे ने बिहार के सत्त अरुड मुखी मंदरी नितेश कुमार की पाटी जंता दर्फ यूनाइटेज के राजसरबा सांसर संजय जांग के साथ सीचों का अईलान करते हुए तावडे ने लोग जनशक्ती पाटी का नाम लिया और उते बांसी थे अंगली खबर मानवी गतिविदियों और क्रिया क गाटियों पर महसूस किया जा रहा है इसके साथ यह भी बताया गया है कि मानव जरित गतिविदियों और जलवायू पर वतन के कारण एक अरुब लोगों को गंभीर पर नाम भुगतने पर सकते हैं हाइवेटिंग रिवर बेसिन गववेंश एंड कोपरेशन इंदक के लिए मीचे पानी का श्रोथ है उनकी बर्फ ग्लेशेर और वर्षा से उत्पन होकि एश्या के दस सबसे बड़ी नदी प्रलालियों को भारत को भरता है गंगा भारतिय उप महादुवियों में 60 करोर से अधिक व्यक्तियों के लिए पवित्र वे आविशक मानी जाती है अब यह भी बढ़ते पर्यावरनी खत्रों का सामना कर रही है तेजी से उद्योगी करण शहरी करण और गहन कृशन प्रुथाओं के नदी की पारिस्तितिक स्वास्त पर एक टोल लगाया है रिपोर्ड में कहा गया है कि सीवेच और उद्योगी कच्रे पर पानी को गंभी अगली खबर मत्रा जिले के बरसाना में रादारानी मंदिर में लड्डू की होली का आयो जिनके दौरान भारी भीर के कारण रेलिंग तूटने से हुए हास्ते में 25 शद्धालों घायल हो गया है मंदिर में एक कुजारी ने वगसंबादात को बताया कि शनिवार को शांग को हजारों के संख्या में शद्धालों के आने से मंदिर में सीडियों पर रगी रेलिंग से उनका दबाव नहीं छीर सकी और वें तूट गई इस से कई शद्धालों नीचे गिर पड़े जिससे भगदर मच गई इस घटा में 25 शद्धालों घायल हो गये हैं ये शद्धालों कई घंटों से मंदिर के पट खुलने का इंतजार कर रहे थे प्रत्यक्षिदर्शियों के अनुसार भील का दबाव बढ़ने से एक कारण यह भी था कि बड़ी संक्या में शद्धालों लड्टों लूटने में लगे थे खुजारी ने बताया कि घायश धालू को सामुताइक स्वास्त के इन ले जाए गया है उनमें से एक को केटी मेडिकल कॉलेज एन होस्पिटल तथा चाल को जिला अस्पताल ले जाए गया है इस घंट्रा में एक महिला की मौती खबर भी आई थी लेकिन जिला प्रसाशन न कर दिया है उन्होंने फंडिक के सोर्च से कनेक्ट किया इसे आज पूरा देश कर्व से कह सकता है कि हमारा स्थाट अप एक्नॉमिक्स सिर्फ बड़े मेट्रो शहर तक सीमित तहीं है तो भालत की स्थाट अप प्रांति का नित्यत देश के चोटे शेरों के युगां ही कर स्थाट अप महाकुंब में प्रिधानमंत्री मोधी ने कहा कि हर छेत्र में नौजवान आई जया लेकर आते हैं कम से कम रिक्वाइमेंट के साथ में काम करते हैं और इसकी ताकत बढ़ाई है और यही सपने हैं यही शक्ती है इसी लोग कहते हैं कि मैं इसे डश्ट करूग अब हम भारत में इनोवेशन और स्टाट अप कल्चर का ट्रेंड लगातार बढ़ाते हुए देखा जाया रहे हैं केंद्रिवानी जेव उद्दियोग मंद्री पियुश कोयल ने कहा कि स्टाट अप महाकुंब में भारत के अभिनाव प्रतिमात के अन्डू स्पिरिट और प्रभाव के प्रबल इच्छा शक्ति का इक वतीग है 21 सदी स्टाट अप की सदी है और स्टाट अप इसे भारत की सदी बनाएगा यह मेरा पक का विश्वास है आज के लिए वस इतना ही बाकी ख़बर जानने के देखते रहे है तब लेके दिया अ झाल त्चाट डिट कर चे मेरा यह दो आज के शुव स्टार के बाम न तर भीम है